जीआईटी की ऑनलाइन क्लास में आप लोगों का स्वागत है। आज की क्लास में हम लोग को देखना है serial serial number wise features को हम कैसे यूज़ करते हैं। ठीक है, आज की क्लास में हम लोग को देखना है सीरियल नंबर के फीचर्स को हम बिजी में कैसे यूज़ करते हैं। देखिए, सीरियल नंबर का फीचर्स बहुत ही यूजफुल है ऐसे केस में जब हम किसी प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई करना चाहें। जैसे मान लो इलेक्ट्रॉनिक की कोई भी कंपनी है, वह एक जैसे एक मॉडल के, एक कलर के, एक डिज़ाइन के ढेर सारे प्रोडक्ट को बनाती बनाती है ना। जैसे मान लो जिस कंपनी स्मार्टफ़ोन को बनाया होगा, ऐसे ना जाने कितने smartphone same model, same colour, same design का बनाया होगा। तो आखिर इन Phone को हम डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे, पहचानेंगे कैसे? सबका सीरियल नंबर अलग अलग होगा, उस सीरियल नंबर से उस आइटम की पहचान होगी। तो सीरियल नंबर हमारे लिए बहुत यूजफुल है। अगर हम किसी इलेक्ट्रॉनिक कंपनी में काम कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्रीज़ में कर रहे हैं, किसी इलेक्ट्रॉनिक एजेंसी में काम कर रहे हैं, तो वहाँ सीरियल नंबर हमारे लिए बहुत यूजफुल है। क्यों? क्योंकि इसी सीरियल नंबर से हम उस प्रोडक्ट की पहचान करते हैं, हम ये चेक कर पाते हैं उसका वारंटी क्या है और उसका इंस्टॉलेशन वगैरह कब हुआ था। तो देखिए, <clears throat> serial नंबर का फीचर हमारा वहाँ पे ज्यादा यूजफुल है जहाँ पर हमें किसी इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्रीज़ में, किसी इलेक्ट्रॉनिक की कंपनी में या इलेक्ट्रॉनिक एजेंसी में हम काम कर रहे हैं, तो वहाँ सीरियल नंबर हमारे लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल होता है। क्योंकि जितने भी इलेक्ट्रॉनिक के प्रोडक्ट होते हैं, हर प्रोडक्ट पे आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सीरियल नंबर होता है जिससे उस आइटम की पहचान की जाती है। बात समझ में आ रहा है ना? सीरियल नंबर क्यों महत्वपूर्ण है? सीरियल नंबर के माध्यम से हम किसी आइटम को, किसी प्रोडक्ट को पहचान कर पाएँगे, आइडेंटिफाई कर पाएँगे कि आइटम वारंटी में है या नहीं, या इसका परचेज क्या है, इसका सेल क्या है, इसका एमआरपी क्या है, ये सारी चीजें हम सीरियल नंबर के माध्यम से ट्रैक कर पाएँगे। ठीक है, देखिए सीरियल नंबर इन्वेंट्री मैनेजमेंट का बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है, क्योंकि हम सीरियल नंबर के द्वारा किसी भी आइटम की पहचान करते हैं, जिससे उसकी वारंटी, इंस्टॉलेशन, सेल प्राइस सबको कंट्रोल किया जाता है। इस फीचर का प्रयोग ज्यादातर इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्रीज में किया जाता है। सीरियल नंबर का फीचर इनेबल कहाँ से होगा? कॉन्फ़िगर पे जाना है, फीचर्स ऑप्शन में जाना है, इन्वेंट्री पे जाना है और उसके बाद सीरियल नंबर पे जाना है। तो जैसे हम बिजी को ओपन करेंगे, हमें सबसे पहला काम करना होगा अपनी कंपनी ओपन करना। इसके लिए पुरानी कंपनी को हम करेंगे क्लोज, और जैसे ओपन कंपनी पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमको हमारी कंपनी दिखाई देगी। अपनी कंपनी को डबल क्लिक करके सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद अपनी कंपनी में यूजर नेम भरेंगे और अपनी कंपनी का पासवर्ड, और यूजर नेम पासवर्ड भरने के बाद हम इसको करेंगे ओके।
ठीक है? और यूजर नंबर पासवर्ड भरने के बाद हमें सबसे पहले जाना है यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन में, फीचर्स ऑप्शन में, इन्वेंट्री में, और यहाँ पे आपको जहाँ पैरामीटराइज था वहीं पे आपको मिलेगा सीरियल नंबर का ऑप्शन। मिल गया? सीरियल नंबर को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ इतने सारे ऑप्शन पूछे जा रहे हैं, अभी किसी को सेलेक्ट नहीं करना है, बस आपको कर देना ओके और ओके करके कर देना है सेव। इसके बाद हम ऐड परचेज पर क्लिक करेंगे। ऐड परचेज पर क्लिक करने के बाद हम यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे लोकल हमारा है अट्ठारह परसेंट। अपने केस में देखिए जो प्रैक्टिस सेट हम लोग का दिया गया है, यहाँ पर आर के ट्रेडर से हम दो स्मार्टफोन खरीद रहे हैं, जिसका नाम है वीवो वाई फिफ्टीन फोर G B sixty four G B. क्या चीज है? चलिए आज सीरियल नंबर पढ़ा दे रहे हैं, उसके बाद जो बचा होगा उसको बता दे रहे हैं ना, क्योंकि अभी जो topic हम नोट करवाए सीरियल नंबर का है और सीरियल नंबर का प्रैक्टिकल यही है, ये वाला। ठीक है, ये सीरियल नंबर वाला जो छूटा है वो आपको हम बता देंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ लोकल अट्ठारह परसेंट सेलेक्ट करेंगे। पार्टी का नेम पूछा जाएगा, यहाँ पार्टी का नेम हमने आर के ट्रेडर्स ले लिया। नेम ऑफ आइटम, तो यहाँ पर हमें एफ थ्री से इस आइटम को बनाना है। तो जैसे कीबोर्ड से एफ थ्री बटन दबाएंगे, इस आइटम को क्रिएट करने का ऑप्शन आएगा और यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे उस आइटम का नाम। तो हमारे केस में जो आइटम का नाम है वो वीवो वाई पंद्रह four G B oblique sixty four G B, इसको हम करेंगे कॉपी एंड कॉपी करके हम यहाँ पे वापस कर देंगे पेस्ट। चूंकि यह प्रकार का स्मार्टफोन है इसलिए हमें एक ग्रुप बनाना पड़ेगा एफ थ्री से और इसका नाम हम दे देंगे स्मार्टफोन। स्मार्टफोन है, इसे हम प्राइमरी मानकर चलेंगे और यहाँ पे एच एस एन कोड वाले ऑप्शन को यस करेंगे। एच एस एन कोड हमारे केस में एट फाइव सेवन वन है। टैक्स कैटेगरी को करेंगे यस और यहाँ पे हम कर देंगे अट्ठारह। अच्छा पचास सत्रह है, कोई दिक्कत नहीं, अगर पचास सत्रह है तो हम इसको पचास सत्रह कर देंगे। अब सही है, और इसको हम कर लेंगे सेव। सेव करने के बाद जो यूनिट हमारा है वो है पीसेज। पीसेज को सेलेक्ट करके हम एफ टू से करेंगे सेव। बस आपको ध्यान ये देना है कि जिस समय आप आइटम को बना रहे हैं उस समय आपको सीरियल नंबर वाले ऑप्शन को यस करना है, क्योंकि अगर सीरियल नंबर आप यहाँ पे यस नहीं करेंगे तो परचेज करते समय आपसे सीरियल नंबर नहीं पूछा जाएगा। तो सीरियल नंबर को करिए यस, यस करके आप इसको करिए सेव। तुरंत आपसे पूछा जाएगा सीरियल नंबर आपको मैनुअल रखना है या ऑटोमेटिक। तो हमें क्या करना है, मैनुअल रखना है और मैनुअल रख के इसको कर देना है ओके।
अब अब हमें यहाँ पे आइटम को परचेज करना है। तो पहले एक बार एफ नाइन से आइटम को रिमूव कर देते हैं, दोबारा आइटम को सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पे दो पीस हम परचेज कर रहे हैं। जैसे दो पीस सेलेक्ट करके हम इंटर करेंगे, तुरंत ही यहाँ पे सीरियल नंबर हमको इंटर करने का ऑप्शन मिलेगा। अब यहाँ पे हमें सीरियल नंबर भरना है तो यहाँ पे हम दो प्रोडक्ट को खरीद रहे हैं। पहला का सीरियल नंबर है बयालीस बारह इकतालीस और दूसरे का है पैंतालीस बारह चालीस। ठीक तो ये दोनों सीरियल नंबर हमें यहाँ भरना है। ठीक तो हमने भर दिया बयालीस बारह इकतालीस पैंतालीस बारह चालीस। ये दो अलग अलग सीरियल नंबर है, दोनों सीरियल नंबर को हमने भर दिया। भरने के बाद इसको कर देंगे ओके। पूछा जाएगा रेट, तो हम रेट भर देंगे यहाँ पे ग्यारह हजार और हम इसको करेंगे सेव। जैसे अप्लाई टैक्स बटन पर क्लिक करेंगे टैक्स अप्लीकेबल हो जाएगा और हम इसको यहाँ से करेंगे सेव। सेव करते समय हमसे बिल नंबर पूछा जाएगा और यहाँ पे हम बिल नंबर भर देंगे वन। ठीक, अपने केस में बिल नंबर है वन, वन हमने सेलेक्ट करके और इसको कर दिया सेव। इसको एफ टू से करना है सेव। ठीक है, तो ये बिल हमारा क्या हो गया, सेव हो गया। अब जैसे मान लीजिए कि यही सेम स्मार्टफोन हमने उसी डेट में किसी कस्टमर को सेल किया, तो हम एड सेल्स पर जाएंगे, डेट सेलेक्ट कर लिया, लोकल अट्ठारह, पार्टी का नेम हम कैश सेलेक्ट कर ले रहे हैं, ठीक, और हमने अपने आइटम को सेलेक्ट कर लिया। ठीक, यहाँ देखो दो स्टॉक हमें दिखा रहा, दो पीस, क्योंकि दो पीस हमने परचेज किया था, इसमें से एक हम सेल कर रहे हैं। तो जैसे वन लिखकर हम इंटर करेंगे तुरंत हमसे पूछेगा कि इसका सीरियल नंबर बताइए। तो जो सीरियल नंबर हम सेल करेंगे वो सीरियल नंबर हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे और सेलेक्ट करके हम कर देंगे ओके। ओके करने के बाद रेट हमें भरना है। परचेज ग्यारह के हिसाब से किया था, सेल हम बारह हजार रुपए के हिसाब से मान लीजिए कर रहे हैं। हमने लगा दिया है अप्लाई टैक्स और इसको हमने कर दिया सेव। और सेव करने के बाद ये पूछेगा ट्रांसपोर्ट का डिटेल, कुछ नहीं भरना है, भरने के बाद इसको कर देना है ओके। अब आपको प्रिंट करने का ऑप्शन आएगा, तो हम यहाँ प्रिंट सेल इनवाइस वाले ऑप्शन पे जाके यस करेंगे और हम यहाँ से प्रीव्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे। ऐसा करने से हमारा ये बिल जो है प्रिंट आ जाएगा, लेकिन इसमें भी एक कमी है। जब अपने कस्टमर को बिल हम प्रिंट करके देंगे, यहाँ कहीं सीरियल नंबर शो नहीं हो रहा है, हो रहा है नहीं हो रहा है, तो हमें कुछ ऐसा टेक्निक लगाना है इससे हमारा सीरियल नंबर वापस आ जाए। तो इसके लिए भी इसमें देखिए दे रखा है नोट्स में कि लिखा है, देखिए printing serial number on sale invoice. अगर सेल इनवाइस पे हमको सीरियल नंबर को प्रिंट करना है तो हमें कॉन्फ़िगरेशन में जाना होगा। कॉन्फ़िगरेशन में जाने के बाद हमें इनवाइस डॉक्यूमेंट प्रिंटिंग में जाना होगा, सेल इनवाइस पे जाना होगा और यहाँ पे हमें जाके करना होगा यस। कॉन्फ़िगरेशन में जाने के बाद इनवाइस डॉक्यूमेंट प्रिंटिंग में जाना होगा, फिर सेल इनवाइस पर जाना होगा और सेल इनवाइस पर जाने के बाद सीरियल नंबर वाइज वाले ऑप्शन को करना होगा यस।
और यस करने के बाद हम इसे कर देना होगा सेव। तो चलिए चेक करते हैं। हम आ गए कॉन्फ़िगरेशन में, इनवॉइस डॉक्यूमेंट प्रिंटिंग स्टैंडर्ड वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया और सेलेक्ट करने के बाद हमने यहाँ पे कर दिया ओके। ओके करने के बाद सेल इनवॉइस हमने कर दिया इसे सेलेक्ट और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ सीरियल नंबर वाले ऑप्शन को हमने कर दिया वाई से यस और यस करके हमने इसको कर दिया सेव। इसको करने से फायदा क्या मिलेगा, जैसे हम ट्रांजैक्शन में जाएँगे, सेल्स पर जाएँगे, लिस्ट में जाएँगे और स्क्रीन पर जाएँगे और यहाँ पे करेंगे ओके, तो हमें दोनों ये सेल वाला दिखने लगेगा, जो कल हमने एंट्री किया था और जो आज किया है। हम आज वाले बिल को डबल क्लिक करेंगे और जैसे हम यहाँ से प्रिंट करेंगे, सेल इनवॉइस पे जाएँगे और प्रीव्यू हम चेक करेंगे तो यहाँ पे देखो सीरियल नंबर नीचे प्रिंट होके आने लगा। इसके पहले ये सीरियल नंबर यहाँ पे प्रिंट होके नहीं आ रहा। बात समझ में आया? मान लीजिए कि हमने जो है एक अप्रैल में अपने कस्टमर को सेल किया ना, छह महीने के बाद इसका Phone हो गया खराब। Phone खराब होने के बाद क्या होगा, वो कस्टमर Phone लेकर हमारे पास आएगा ना। आप सोचिए आपकी मोबाइल की दुकान है, आपने किसी को सेल किया, उसका Phone हो गया खराब, तो सबसे पहले कहाँ आएगा? आपके पास भागता हुआ, भैया हमारा मोबाइल खराब हो गया। तो आप उसको कहेंगे कि सर्विस सेंटर जाइए, आपका ठीक हो जाएगा। अब वो सर्विस सेंटर अगर जाएगा तो उससे क्या मांगा जाएगा? बिल। इसी तरीके का इनवॉइस मांगा जाएगा जिसमें <coughs> जिससे सीरियल नंबर मेंशन हो। मांगेंगे ना सर्विस सेंटर वाले, तभी तो वारंटी देंगे उनको। अच्छा, मान लीजिए अगर वो कस्टमर बहुत ज्यादा समझदार है, उसने अपने बिल को खुआ दिया तो तब क्या होगा, तब क्या करेंगे बताइए? अगर ज्यादा समझदार उसने बिल संभाल कर नहीं रखा और बिल खो गया उसका, तब बताओ, ऑप्शन बताओ। हाँ हाँ, तो उसको कह देंगे तुम्हारा मोबाइल रिपेयर नहीं होगा, ले जाओ उसको। ऐसा कह देंगे तो फिर दोबारा वो हमारे यहाँ खरीदने आएगा नहीं, कहेगा ये तो बिल्कुल सपोर्ट ही नहीं करते, इनसे इनसे कहे हमारा बिल खो गया है, दूसरा कोई होता तो बिल छाप के दोबारा हमको दे देता। बात समझ में आ रहा ना? तो हमें क्या करना है, हमें कुछ ऐसा सोल्यूशन निकालना है जिससे उसका बिल हमको दोबारा मिल जाए। तो सीरियल नंबर यहाँ भी हमको हेल्प करता है। तो हम उससे क्या करेंगे, सबसे पहले उसका Phone उससे मांगेंगे कि अपना लाओ Phone दिखाओ। Phone दिखाएगा तो Phone पे सीरियल नंबर लगा होगा और उस सीरियल नंबर को हम यहाँ पे आके सर्च करेंगे। कैसे सर्च करेंगे, देखिए सर्च करने के लिए हम जाएँगे डिस्प्ले में, बिल खो चुका है, केवल आइटम हमारे पास में, उसका सीरियल नंबर है हमारे पास। तो हम डिस्प्ले में जाएँगे और सीरियल नंबर में जाएँगे और एक ऑप्शन आता है आइटम सीरियल नंबर हिस्ट्री। जैसे यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ पूछा जाएगा सीरियल नंबर।
यहाँ सीरियल नंबर हमने भर दिया पैंतालीस बारह चालीस, यही था ना? इसको हमने कर दिया ओके। जैसे इसको ओके करेंगे तुरंत इस सीरियल नंबर से इसकी पूरी हिस्ट्री खुल जाएगी। आइटम का नाम क्या है, इसको किस डेट में हमने किस पार्टी से खरीदा है और किस डेट में किस पार्टी को सेल किया है। तो यहाँ से हम दोबारा डबल क्लिक करेंगे और अगर बिल हमको प्रिंट करके देना है तो यहाँ से बिल हमको उसको दोबारा प्रिंट करके दे सकते हैं। इस बिल के ज़रिए वो जाएगा और सर्विस सेंटर से अपना वारंटी क्लेम करके सर्विस लेगा। बात समझ में आ रहा ना? तो सीरियल नंबर से वारंटी को भी ट्रैक कर सकते हैं कि ये सीरियल नंबर का स्टॉक वारंटी में है या नहीं, ये सीरियल नंबर का स्टॉक वारंटी में है या नहीं, ये भी हम चेक कर सकते हैं सीरियल नंबर से। अगर सीरियल नंबर से कोई बिल खो गया है तो उसको दोबारा प्रिंट कर सकते हैं। हम ये जान सकते हैं कि इस आइटम को हमने कब परचेज किया था, किससे परचेज किया था, कब सेल किया है, किसको सेल किया है, ये सारी इंफॉर्मेशन हम सीरियल नंबर से निकाल सकते हैं। इसलिए सीरियल नंबर हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि देखो कंपनी जो है एक ही प्रोडक्ट का ढेर सारा कॉपी बनाती है। अब एक बार इतना एक Phone तो बनेगा नहीं, या माउस बना रही तो एक माउस तो बनाएगा नहीं, हजारों माउस बनेंगे, तो सब अलग अलग कैसे होंगे? सीरियल नंबर के जरिए। तो सीरियल नंबर से हम उन आइटम की पहचान कर सकते हैं, सीरियल नंबर से हम उन आइटम की पहचान कर सकते हैं। बात समझ में आया ना? इसके अलावा भी सीरियल नंबर के कुछ रिपोर्ट्स हैं हमारे पास, जैसे जब आप डिस्प्ले में जाएँगे और यहाँ पे एक आएगा आइटम सीरियल नंबर स्टॉक, इसको आप क्लिक करके आप यहाँ पे वन आइटम सेलेक्ट करेंगे, यहाँ आइटम का नाम सेलेक्ट करेंगे और जैसे इसको करेंगे ओके, तुरंत ये बता देगा कि इस सीरियल नंबर का एक पीस आपके स्टॉक में बचा हुआ। तो हर आइटम का सीरियल नंबर यहाँ आपको दिखाएगा, हर आइटम का सीरियल नंबर आपको बताएगा। और अगर यहाँ पे आपने ऑल आइटम सेलेक्ट कर लिया और कर दिया ओके, तो यहाँ आइटम की लिस्ट के साथ साथ आपको सीरियल नंबर बताएगा इस आइटम का इस सीरियल नंबर का एक पीस आपके स्टॉक में बचा हुआ। बात समझ में आ रहा ना? और क्या क्या चीज निकल सकती है? एक है आइटम सीरियल नंबर एजिंग। इससे क्या पता चलेगा? इससे ये पता चलेगा कि हमारे पास जो आइटम बचा हुआ है वह कितना दिन पुराना है। एजिंग का मतलब उसकी एज, एज का मतलब वो कितना दिन पुराना है। भाई आज का एज, आपका एज कैसे पता चलता है? आपकी डेट ऑफ बर्थ से। उसी तरह आइटम का जो एज होता है उसके डेट ऑफ परचेज से पता चलता है। अगर किसी आइटम को हमने अप्रैल में खरीदा ना, तो हम अप्रैल से कैलकुलेट करेंगे उसका एज क्या है, मतलब उसका डेट ऑफ बर्थ क्या है, अप्रैल। तो हमने इसको सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद जैसे हम यहाँ पे ओके बटन पे क्लिक करेंगे, ये हमको लिस्ट में दिखाएगा।
ठीक है, तीस दिन के भीतर हमारा एक आइटम है, इकतीस से साठ के भीतर में कोई आइटम नहीं है, इकसठ से नब्बे के भीतर में कोई आइटम नहीं है। तो जितने आइटम होंगे सब आइटम को एज के हिसाब से यहाँ देखते चले जाएँगे। बात समझ में आया? इससे ये पता चल जाएगा कौन सा आइटम हमारा सबसे पुराना है, और जो आइटम सबसे पुराना होगा उसको हम पहले सेल करने की कोशिश करेंगे, जिससे ऐसा ना हो कि हमारे यहाँ ही एक्सपायर हो जाए या हमारे यहाँ उसकी वारंटी खत्म हो जाए। इसलिए कंपनियाँ करती क्या है, जो प्रोडक्ट पुराने हैं पहले उसको सेल करने की कोशिश करती। तो सीरियल नंबर से रिलेटेड तीन रिपोर्ट था। एक तो सीरियल नंबर स्टॉक, ये आपको ये बताएगा कि इस सीरियल नंबर का कितना पीस आपके पास बचा है, स्टॉक बताएगा। दूसरा हिस्ट्री बताएगा कि कब आपने परचेज किया, कब सेल किया। और तीसरा आपका एज बताएगा कि सीरियल नंबर का स्टॉक हमने किस डेट में परचेज किया था, यानी तीस दिन के भीतर कौन सा स्टॉक है, इकतीस से साठ दिन के भीतर कौन सा है, इकसठ से नब्बे दिन के भीतर कौन सा है, ये हमको पता चलेगा। बात समझ में आया ना कि लास्ट दो महीने में कौन सा परचेज किया था, दो से चार महीने के बीच का परचेज क्या है और चार से छह महीने के बीच का परचेज क्या है, ये सब हमको बताएगा आइटम, सीरियल नंबर, एज इन केस। बात समझ में आ रहा ना? तो एंट्री कर लेंगे ना। देखो मेन काम है फीचर इनेबल करना है, परचेज की एंट्री करनी है, फिर सेल्स की एंट्री करनी है, फिर हमें फीचर जाके इनेबल करना जिससे सिल्क के इनवॉइस पे हमारा सीरियल नंबर प्रिंट होके आ जाए। उसके बाद हमें तीनों रिपोर्ट चेक कर लेने हैं, बस इतना काम आपको करना है। सारी चीजें हमने आपको नोट करवा दिया है। कोई ऐसी चीज जो भूलने का डर होता है इसको नोट करवा दे, लिखवा दे, समझ गए ना? कोई ऐसा इसको समझ नहीं आ रहा है बता दो भैया, इसको ना समझ में आ रहा।